हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है kiviptech। दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको सारी videos and notification time to time मिलती जाए। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ civil daily booster का पार्ट फाइव। दोस्तों आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं building material BMC के टॉप ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। दोस्तों इससे पहले मैंने चार वीडियोस आरसीसी, सर्वे, स्टील और सॉइल पर बना दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का बूस्टर शुरू करते हैं। दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और साथ में जो भी मैं क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है, उसका जवाब भी आपको कमेंट करना है। तो दोस्तों हम बात करते हैं पहले उस क्वेश्चन की जो मैंने प्रीवियस पार्ट में पूछा था। As per I S eight hundred, the factor of safety adopted with respect to the yield stress of steel is option number A one point four five, option number B one point five, option number C one point six seven या ऑप्शन नंबर डी टू पॉइंट जीरो। तो दोस्तों इसका आंसर था ऑप्शन नंबर सी वन पॉइंट सिक्स सेवन। दोस्तों आप जो आरसीसी में पढ़ते हैं कि स्टील के लिए आपका फैक्टर क्या होगा, सेफ्टी फैक्टर, स्टील के लिए आप पढ़ते थे वन पॉइंट वन फाइव और कंक्रीट के लिए क्या पढ़ते थे वन पॉइंट फाइव, वो आरसीसी में था, ठीक है। यहाँ पर पूछा हुआ है आईएस कोड एट हंड्रेड के अकॉर्डिंग, यानी स्टील में आपका कितना होता है यील्ड स्ट्रेस के लिए सेफ्टी फैक्टर, तो वो होता है वन पॉइंट सिक्स सेवन। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आप इसे अच्छे से क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे कि उसने पूछा किसमें है, ठीक है। चलिए next question, the type of footing which is used to transmit heavy loads through steel columns is option number A raft foundation, option number B grillage foundation, option number C well foundation या option number D isolated footing. तो दोस्तों इसका आंसर है option number B grillage foundation. अगर दोस्तों आपके कॉलम से, स्टील कॉलम से बहुत हैवी लोड आ रहा है, ठीक है, तो उस समय हम क्या करते हैं, हम ग्रिलेज फाउंडेशन जो है प्रोवाइड कराते हैं। दोस्तों यहाँ इमेज में आप देख सकते हैं ये है ग्रिलेज फाउंडेशन। आप देख सकते हैं सबसे नीचे वाला जो पोर्शन है ये कहलाता है कंक्रीट पैड और इसके ऊपर क्या होता है, स्टील्स के बीम्स डले होते हैं, ग्रिलेज, जिसे ग्रिलेज बोलते हैं, ठीक है। और जो कॉलम से लोड आता है वो ग्रिलेज फाउंडेशन के द्वारा वेरी किया जाता है, ठीक है। तो आप इसे ध्यान रखिए कि स्टील कॉलम्स में अगर हैवी लोड आ रहा है तो हम ग्रिलेज फाउंडेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। चलिए next question, for polishing mosaic floors we use option number A carbolic acid, option number B muriatic acid, option number C acetic acid या ऑप्शन नंबर डी ऑक्सैलिक एसिड। तो इसका आंसर है option number D oxalic acid. तो दोस्तों पहले हम जानते हैं कि मोज़ेक फ्लोर क्या होता है। तो दोस्तों इमेज में आप देख सकते हैं इस फ्लोर को क्या बोलते हैं? मोज़ेक फ्लोर। इसमें क्या होता है कि आपके फ्लोर पे क्या होता है, छोटे-छोटे जो चिप्स होते हैं, स्टोन्स के कलरफुल चिप्स होते हैं, वो पड़े रहते हैं, ठीक है, और फिर उसे अच्छे से फिनिश किया जाता है। तो दोस्तों ये है आपका मोज़ेक फ्लोर, आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसे पॉलिश करने के लिए हम ऑक्सैलिक एसिड का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसे अच्छे से पॉलिश किया जाता है ताकि इससे चमके। ये जो दे, देख सकते हैं आप, बहुत सारे स्टोन्स हैं अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, तो ये चमकना चाहिए ना, तभी तो आपका फ्लोर अच्छा लगेगा। तो इसी वजह से ऑक्सैलिक एसिड से इसे अच्छी तरीके से हम चमकाते हैं, पॉलिश करते हैं, ठीक है। चलिए next question, aluminium is ionized to protect it from weathering effect by the forming surface coat of option number A aluminium carbide, option number B aluminium barite, option number C aluminium oxide या option number D red oxide. तो दोस्तों इसका आंसर है option number C aluminium oxide. जो एल्यूमिनियम होता है वो अपनी बाहर की सरफेस पर, अपनी सरफेस पर क्या होता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की एक परत, एक कोट जम, मतलब जम जाती है उस पर, ठीक है, और जिसके कारण क्या होता है उस पर वेदरिंग इफेक्ट नहीं होता, ठीक है, आपके इन्वायरमेंट का उस पर कोई भी दुष्परिणाम, बैड इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो इसका आंसर है option number C. Next question है, in the manufacture of cement definite proportions of argillaceous and calcareous materials are burnt at the temperature of option number A 425 degree centigrade, option number B 875 degree centigrade, option number C 1450 degree centigrade या option number D 1650 degree centigrade. तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1450 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। दोस्तों एक्चुअली जो आपका टेम्परेचर रखा जाता है वो चौदह सौ, वन फोर जीरो जीरो से वन फाइव जीरो जीरो, ठीक है, 1400 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रखा जाता है, ठीक है। तो आपका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर है वो है option number C 1450 degree centigrade, ठीक है। Next question, strength based classification of brick is made on the basis of option number A I S 3101, option number B I S 3102, option number C I S 3495 या ऑप्शन नंबर डी आई एस 3496। तो दोस्तों इसका आंसर आप बताएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो दोस्तों इसका आंसर जो भी है वो मुझे कमेंट कीजिए। इसके साथ साथ आप मुझे एक चीज़ और भी बताएंगे कि ब्रिक का जो टेस्ट होता है उसके लिए कौन सा कोड यूज किया जाता है, ठीक है। आप मुझे दोनों का आंसर बताएंगे। एक तो क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रिक के लिए कौन सा यूज़ करते हैं वो तो क्वेश्चन में दिया हुआ है। इसके साथ साथ ये बताएंगे जो तो ब्रिक का टेस्ट होता है वो किस कोड पर किया जाता है, ठीक है। आप दोनों का आंसर जो है वो मुझे कमेंट करिए। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आपको मेरे नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। चलिए next question, quartz is a option number A siliceous rock, option number B argillaceous rock, option number C calcareous rock या option number D aqueous rock.
तो दोस्तों जो आपका क्वार्टाइज रॉक होता है, क्वार्टाइज जो होता है वो आपका होता है option number A siliceous rock. तो दोस्तों इसके अलावा हम और भी जान लेते हैं क्वार्टाइज के बारे में। क्वार्टाइज जो होता है आपका, ये आपका मेटामॉर्फिक रॉक होता है, ठीक है, जो आपका किससे बनता है, सैंड से, सैंड स्टोन से बनता है आपका। सैंड स्टोन जो कि आपका सेडिमेंट्री रॉक है, उससे आपका कन्वर्ट होता है क्वार्टाइज। तो आप सभी जानते हैं सैंड हो या क्वार्टाइज, इसमें क्या होता है, सिलिका होता है, एस आई ओ टू। तो दोस्तों इसी वजह से जो क्वार्टाइज है ये क्या है, एक siliceous rock. Next question, the volume of one bag of cement is option number A 0.0214 cumec, option number B 0.0347 cumec, option number C 0.0434 cumec या ऑप्शन नंबर डी 0.0609 क्यूमेक। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 0.0347 क्यूमेक। दोस्तों देख सकते हैं ये क्वेश्चन आपका SSC JE 2011 में पूछा गया था, ठीक है। दोस्तों चलिए हम सीमेंट बैग के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हम जानते हैं जिससे रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दोस्तों इमेज में देख सकते हैं आप जो एक सीमेंट बैग का वेट होता है वो कितना होता है, 50 किलो, 50 केजी का बैग होता है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो एक सीमेंट बैग का जो वॉल्यूम होता है वो होता है 0.0347 मीटर क्यूब, या अगर लीटर में बात करें तो 35 लीटर, ठीक है, 35 लीटर होता है एक बैग सीमेंट का वॉल्यूम। डेंसिटी की बात करें कि आपका जो सीमेंट उसकी डेंसिटी कितनी होती है तो 1440 केजी पर मीटर क्यूब। अगर बात करें एक टन में कितने बैग्स होते हैं सीमेंट के, तो एक टन में आपके 20 बैग आएंगे। और अगर 1 मीटर क्यूब की बात करें तो 1 मीटर क्यूब में आपके टोटल 30 बैग्स होते हैं। दोस्तों जितने भी फैक्ट आपको बताए गए हैं सभी से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ दोस्तों इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपका जो ये वीडियो है ये होता तो सिर्फ 15 मिनट का है, लेकिन इसे बनाने में पूरा फॉर्मेशन के लिए आपका 1.5 से 2 घंटा लग जाता है। तो दोस्तों बहुत मेहनत लगती है। तो अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो प्लीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे मुझे सपोर्ट मिल पाए। चलिए next question, Which of the following timbers is suitable for making sports goods? Option number A mulberry, option number B mahogany, option number C sal या ऑप्शन नंबर डी देवदार। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए मलबेरी, ठीक है दोस्तों ये इसका मतलब है सहतूत, हिंदी में इसे सहतूत बोलते हैं। तो इससे आपके जितने भी स्पोर्ट्स के गुड्स हैं, आपके सामान जैसे बैट है या कुछ भी है, तो वो बनता है आपका मलबेरी आपके टिम्बर से, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी हार्ड होता है, ठीक है। चलिए next question, for testing compressive and tensile strength of cement, the cement mortar is made by mixing cement and standard sand in the proportions of option number A one ratio two, option number B one ratio three, option number C one ratio four या ऑप्शन नंबर डी वन रेशियो सिक्स।
तो दोस्तों इसका आंसर है option number B one ratio third. ठीक है, वन रेशियो थ्री हम यूज करते हैं सीमेंट और सैंड का मिक्सचर जब हम टेस्टिंग कर रहे हो, कंप्रेसिव हो या टेंसाइल स्ट्रेंथ हो। ठीक है, कंप्रेसिव या टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए हम वन रेशियो थ्री का यूज करते हैं। Next question, with increase in the moisture content the bulking of sand, option number A increases, option number B decreases, option number C first increase to certain maximum value and then decreases, या option number D first decreases to a certain minimum value and then increases. तो दोस्तों इसका आंसर है option number, option number C, first increases to a certain maximum value and then decreases. तो दोस्तों आपका जो बल्किंग ऑफ सैंड होता है ये स्टार्टिंग में क्या होता है, इंक्रीज होता है, और 4.6 या 5% ऑफ मॉइस्चर कंटेंट पर आपकी जो बल्किंग है वो मैक्सिमम चल जाती है, और उसके बाद जब हम मॉइस्चर कंटेंट बढ़ाते हैं तो वो धीरे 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 डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो इसका answer option number C. Next question, addition of pozzolana to ordinary Portland cement increases, option number A bleeding, option number B shrinkage, option number C permeability, option number D heat of hydration. तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी श्रिंकेज। जब आपका OPC cement ordinary Portland cement में 10 टू 25% पोजलाना ऐड किया जाता है तो उसके बाद क्या होता है, जब आपकी श्रिंकेज होती है, श्रिंकेज आपकी बढ़ जाती है, और इसके अलावा जो भी ऑप्शन है आपका ब्लीडिंग हुआ, श्रिंकेज हुआ, हीट ऑफ हाइड्रेशन हुआ, ये सब कम हो जाता है। ठीक है, तो आप ध्यान में रखेंगे कि अगर आपने पोजलाना ऐड किया ओपीसी सीमेंट में तो आपका क्या होगा, श्रिंकेज बढ़ जाएगा। Next question, which of the following types of lime is used for underwater constructions? Option number A fat lime, option number B quick lime, option number C slaked lime या option number D hydraulic lime. तो दोस्तों इसका आंसर है option number D hydraulic lime. अगर अंडर वाटर कंस्ट्रक्शन की बात करें या मोर्टार की बात करें तो उसमें हम हाइड्रोलिक लाइम का यूज़ करते हैं, और अगर वाइट वॉशिंग की बात करें तो वाइट वॉशिंग में हम यूज़ करते हैं फैट लाइम का। ठीक है, next question, an aggregate is known as cyclopean aggregate if its size is more than option number A 75 mm, option number B 4.75 mm, option number C 30 mm या ऑप्शन नंबर डी 60 mm। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए 75 mm। अगर आपके एग्रीगेट का साइज 75 mm से बड़ा है तो उसे हम बोलेंगे cyclopean aggregate. Next question, for testing compressive strength of cement the size of cube used is option number A 50 mm, option number B 70.6 mm, option number C 100 mm या ऑप्शन नंबर डी 150 mm। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 70.6 mm यानी 7.06 सेंटीमीटर। तो दोस्तों ये ध्यान रखेंगे आप। और दोस्तों अगर हम बात करें इसका क्रॉस सेक्शन एरिया तो वो होता है 50, 50 सेंटीमीटर स्क्वायर।
The wood work should be measured nearest to option number A 0.001 metre, option number B 0.002 metre, option number C 0.003 metre या ऑप्शन नंबर डी 0.004 मीटर। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 0.002 मीटर, यानी कि 2 एम एम तक आपका जो वुडवर्क है वो नियरेस्ट 2 एम एम तक आपका मेजर किया जाता है। दोस्तों इसके साथ साथ आप इमेज भी देख सकते हैं एक्यूरेसी इन मेजरमेंट्स में। अगर हम बात करें स्टील वर्क का तो इसकी हम जो एक्यूरेसी होती है वो 1 एम एम तक की होती है। अगर हम बात करें रेनफोर्स स्लैब या रेनफोर्स वर्क जैसे बीम हुआ, इसका होता है आपका जो एक्यूरेसी वो होता है 5 एम एम तक का, और वुड वर्क की जो एक्यूरेसी होती है वो होती है 2 एम एम तक का। तो क्वेश्चन में यही पूछा है, ठीक है, वुड वर्क का आपका एक्यूरेसी पूछा है तो कितना होता है 0.002 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि आप मेरे फेसबुक पेज तथा इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े हैं, नहीं फॉलो किया है तो फॉलो कर लीजिए, वहाँ भी मैं आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो मैं अपलोड करता रहता हूँ, ठीक है। चलिए, minimum grade of concrete for moderate environmental exposure condition should be option number A M twenty five, option number B M thirty, option number C M fifteen या ऑप्शन नंबर डी एम ट्वेंटी। तो दोस्तों इसका आंसर है option number A M twenty five. अगर हम इन्वायरमेंटल एक्सपोजर कंडीशन की बात करें और उसमें भी किसके मॉडरेट कंडीशन की, तो उसमें जो आपका मिनिमम ग्रेड होता है कंक्रीट का वो होता है एम ट्वेंटी फाइव। दोस्तों यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं जो इन्वायरमेंटल एक्सपोजर कंडीशन है उसके लिए कितनी सारी कंडीशंस है, जैसे माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर, वेरी सीवियर, एक्सट्रीम है। तो सबके लिए आपके में होता है मिनिमम कवर कितना रखा जाता है, वाटर सीमेंट रेशियो कितना रहना चाहिए। तो ये सब दोस्तों आपको इस इमेज में मिल जाएगा। वीडियो को पॉज कीजिए और ये से आप अपने नोट्स में लिख लीजिए, क्योंकि दोस्तों इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। चलिए next question, Le Chatelier's device is used for determining the option number A setting time of cement, option number B soundness of cement, option number C tensile strength of cement या option number D compressive strength of cement. तो दोस्तों इसका आंसर है option number B soundness of cement. Soundness of cement किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है? ली चैटलियर डिवाइस के द्वारा। और दोस्तों अगर हम बात करें सेटिंग टाइम, अगर सेटिंग टाइम पूछा होता तो सेटिंग टाइम के लिए कौन से अपरेटस का यूज करते हैं? विकाट अपरेटस, ठीक है। चलिए next question, the minimum depth of the foundation in clay soil is option number A 0.5 metre, option number B 0.7 metre, option number C 0.9 metre या ऑप्शन नंबर डी 1.2 मीटर। तो दोस्तों इसका आंसर है option number C 0.9 metre. दोस्तों ये इसमें पूछे क्वेश्चन में पूछा हुआ है क्ले के लिए, तो क्ले के लिए होगा 0.9 मीटर। अगर ये पूछता सैंड के लिए तो सैंड के लिए होता है 0.8 मीटर, 0.8 मीटर, ठीक है। चलिए next question.
The percentage of alumina in a good brick earth lies between option number A 5 to 10 percent, option number B 20 to 30 percent, option number C 50 to 60 percent या option number D 70 to 80 percent. तो दोस्तों इसका आंसर है option number B 20 to 30 percent. तो दोस्तों आप इमेज में देख सकते हैं ब्रिक में जितने भी इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसका परसेंटेज आपको दिया गया है। जैसे सिलिका की बात करें, सिलिका सैंड 50 से 60 परसेंट होता है, एल्यूमिना क्ले 20 से 30 परसेंट, लाइम 2 से लेके 5 परसेंट तक होता है, आयरन ऑक्साइड आपका 7 परसेंट तक होता है और मैग्नीशिया आपका 1 परसेंट होता है। तो आपके क्वेश्चन में पूछा गया है एल्यूमिना, तो एल्यूमिना कितना होता है 20 से 30 परसेंट, ऑप्शन नंबर बी। आप इन सब इंग्रेडिएंट्स के परसेंटेज को याद रखिए, ठीक है। तो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, the nominal size of modular brick is. देख सकते हैं दोस्तों चार ऑप्शन है, तो इसमें से जो आपका नॉमिनल साइज है वो है option number C 200 M M into hundred M M two hundred M M. दोस्तों यहाँ ब्रिक साइज से रिलेटेड दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला ये पूछता है कि ब्रिक का नॉमिनल साइज क्या है और एक पूछता है मॉडुलर साइज क्या है, ठीक है। तो आप एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे कि उसमें पूछा क्या है। अगर हम बात करें मॉडुलर ब्रिक की, मॉडुलर साइज की, तो मॉडुलर साइज का मतलब होता है कि जो हमने ब्रिक मॉडल किया, जो हमने बनाया, उसका साइज कितना होता है। तो उसका साइज होता है 190 ninety into one ninety into ninety, ठीक है, मॉडुलर ब्रिक, मॉडुलर ब्रिक का साइज, ठीक है, ये हो गया। अगर पूछे वो नॉमिनल साइज कितना होता है, तो नॉमिनल साइज क्या होता है कि जो आपका मॉडुलर ब्रिक होता है वो प्लस आप जो मोर्टार उसमें ऐड करते हैं, ठीक है, जो मोर्टार लगाते हैं उसे ऐड करने के बाद कितना साइज हुआ ओवरऑल, तो वो होता है 200 hundred into hundred into hundred. तो आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे कि उसमें पूछा क्या है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया है। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इससे जुड़ पाएँ। और दोस्तों आपको ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ में मैंने जो क्वेश्चन पूछा है आपसे इस वीडियो लेक्चर के बीच में, उसका भी आप जो राइट आंसर है वो मुझे कमेंट करेंगे, ठीक है। और दोस्तों अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करके ही जाइएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।